नमस्कार। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊँगा अपने किसी भी प्रोजेक्ट के लिए जो आपका फ्रंट पेज प्रोजेक्ट का बनता है, वो फ्रंट पेज प्रोजेक्ट का आप कैसे माइक्रोसॉफ्ट word पे बहुत ही इजी वे में बना सकते हैं। इसके लिए आप वीडियो के साथ अंत तक बने रहें, वीडियो को स्किप ना करें, जिससे आपको पूरी जानकारी मिल पाए। तो इसके लिए सबसे पहला क्या काम क्या करना है, आपको इंसर्ट टैब में चलना है। इंसर्ट टैब में चल के यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा word आर्ट। आप word आर्ट पे क्लिक करिए और यहाँ पे कोई सिंपल सा word आर्ट ले लीजिए, जिस word आर्ट में आप अपने टेक्स्ट को डिस्प्ले करना चाहते हैं। अब फिर उसके बाद आप अपने प्रोजेक्ट का नाम लिख दीजिए। सबसे पहले तो इंस्टीट्यूट का नाम लिखा जाता है आपके, तो आप उसका नाम लिख दीजिए। तो हम इंस्टीट्यूट का नाम लिख देते हैं। ये इंस्टीट्यूट का नाम, इंस्टीट्यूट का नाम लिख दिया। और लिखने के बाद अब हमें क्या करना है, इसके कलर को अपने हिसाब से मेंटेन कर लेना। जैसे हम क्या करते हैं, इसके कलर को रेड कर लेते हैं। तो यहाँ से आप टेक्स्ट में जाके और कलर को आप रेड करते हैं। रेड करने के बाद आउटलाइन का कलर आप जिस कलर से आप देना चाहें या जिस तरह से देना चाहें वो सेलेक्ट कर लें। फिर आप इसको रोटेट करना है। रोटेट करने के लिए आपको क्या करना है, फॉर्मेट टैब पे जाना है। यहाँ पे आप देखेंगे टेक्स्ट इफेक्ट एक टूल बन जाएगा, इस पे जाएँगे, यहाँ पे मिलेगा ट्रांसफॉर्म। ट्रांसफॉर्म पे जाइए तो ये ऐसे घूम जाएगा। तो अब इसको क्या करना है, आपको नीचे की तरफ आपको ऐसे ड्रैग कर देना है और आप इसकी साइज इसको आप सेट कर लें और इसकी साइज को आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर लें। आप जिस तरह से जितना इसकी साइज को आप बड़ा या छोटा करना चाहते हैं उतना आप कर लें। अब उसके बाद ये जब आपका पूरा तैयार हो गया, अब इस पे हमको बॉर्डर भी लगाना है। तो बॉर्डर लगाने के लिए आप यहाँ पे पेज बॉर्डर को चाहे ले लें या एक और आसान सा रास्ता है, आप जूम को थोड़ा छोटा करें, जूम को छोटा करें और आप चले आए इंसर्ट टैब में। पेज बॉर्डर में क्या है, बॉर्डर आपके हिसाब से नहीं, वहां पे बॉर्डर ऑलरेडी जो बना पड़ा है वही रहेगा। तो यहाँ पे आप रेक्टेंगल टूल लेके बॉर्डर अपने हिसाब से आप ड्रा करें। तो ये हमने लिया रेक्टेंगल और ये हमने बना दिया एक पूरा रेक्टेंगल। और शेप फिल में जाके इसके फिल को नो फिल करते हैं। आउटलाइन को हम थोड़ा मोटा कर लेते हैं। आउटलाइन मोटा होने के बाद आउटलाइन पे हम डैश डॉटेड लाइन या टू लाइंस इस तरीके से हम इस पे लाइंस को अप्लाई करते हैं। फिर उसके बाद अब हम इसके बॉर्डर के लाइन को भी, लाइन के कलर को भी हल्का डिफरेंट लुक दे सकते हैं। अब अगर आप देखें जूम करके तो ये इस तरह से बना। अब फिर आपको अगला काम क्या करना है, ये आपका रेडी हो गया बॉर्डर। बॉर्डर रेडी होने के बाद आपको थोड़ा थोड़ा इसको एडजस्ट कर लेना जिससे ये आपको परफेक्ट दिखाई पड़े। फिर अगला काम यहाँ पे आपको अपना जो लोगो बनाना है, मान लीजिए आपके पास लोगो है तो आप बना सकते हैं, नहीं है तो आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पे लोगो भी बहुत आसानी से तैयार कर सकते हैं। जैसे हमको अपना लोगो तैयार करना है तो यहाँ पे हमें क्या करना है, सेव पे जाना है। सेव पे जाके यहाँ से आपको रेक्टेंगल इलिप्स लेना है। इलिप्स लेके ऐसे आप एक गोला बना दीजिए। अब उसके बाद आपको क्या करना है, ये हो गया। अब आपको लोगो बनाने में जो चीजें आपको लिखनी है वो आप इंक्लूड करिए। तो पहले इसके बैकग्राउंड को आप कर दीजिए नो फिल। अब आउटलाइन का कलर ये चेंज हो गया। अब आपको क्या करना है, एक और रेक्टेंगल तैयार करिए। तो एक और रेक्टेंगल तैयार, ओ सॉरी, एक और इलिप्स तैयार करते हैं, सेम इसी तरीके का या इससे बड़ा थोड़ा सा। और अब हम क्या करते हैं, इसके भी कलर को नो फिल कर देते हैं। नो फिल, नो फिल करके अब हम इसको सेंटर में कर लें, जिससे ये आपका एकदम परफेक्ट बन जाए। तो अपने हिसाब से आप इसको सेंटर कर लें, ये बन गया। अब फिर जैसे यही टेक्स्ट, सेम यही टेक्स्ट लिखना है तो आप इस टेक्स्ट को कॉपी कर लीजिए और कॉपी करके बाहर क्लिक करके पेस्ट कर दीजिए, तो एक और बन गया। अब आप क्या करिए, इसको छोटा कर लीजिए। ये छोटा कर लिया, छोटा करके आप इसको एडजस्ट कर दीजिए यहाँ पे, इसको अपने हिसाब से आप एडजस्ट कर लीजिए। जब ये एडजस्ट हो गया, आप नीचे भी आपको अगर कुछ लिखना है तो आप नीचे भी लिख सकते हैं। तो जैसे अभी हमको क्या करना है, हमको ये जो नीचे वाला है इसके कलर को चेंज कर देना है। तो इसके कलर को हम शेप फिल में चल के यहाँ से कोई भी एक फिल ले लेते हैं, थोड़ा हल्का कलर, ये काफी अगर गाढ़ा आपको दिख रहा है तो यहाँ पे आप मोर फिल कर सकते हैं, मोर ग्रेडियंट पे। तो यहाँ से आप इसको और हल्का कर सकते हैं अपने हिसाब से, आप जितना चाहें। फिर उसके बाद आपको अगला काम क्या करना है, इसको आप सेलेक्ट करिए और फिर आप चले आइए सेंड टू बैक कर दीजिए, send to back, send to back, वो पीछे चला गया और आपका जो टेक्स्ट है उस टेक्स्ट को आप सामने ला लीजिए। तो टेक्स्ट को आप सेलेक्ट करिए ये जो टेक्स्ट है इसको थोड़ा जैसे आप एडजस्ट नहीं कर पा रहे हैं तो आप इसको उठा के आप नीचे कर लें और नीचे करके आप फिर इसको अपने हिसाब से सेट कर लें। अब जैसे ही आप यहाँ सेट करते हैं तो ये आपका जो है, अभी हम इसको सेट करके आपको दिखाते हैं। अब इसको हम क्या करते हैं, इसको ब्रिंग टू फ्रंट कर लेते हैं, इसको सामने ला लेंगे और उसको सेंड टू बैक कर देते हैं। तो इसको ब्रिंग टू फ्रंट कर लेते हैं तो ये सामने आ गया। अब इसको हम यहाँ पे एडजस्ट कर देते हैं तो इस तरीके से बन गया। अब ये जो पीछे है, ये पीछे एक और देख लें, ये इसको जैसे आपको व्हाइट करना है तो आप क्या करें, इस पे क्लिक करें और इस पे शेप फिल में व्हाइट कलर फिल कर दें और इसको भी ब्रिंग टू फ्रंट कर लें। अब आप ब्रिंग टू फ्रंट करते हैं तो ये इस तरीके से बन जाता है बहुत आसानी से। अब ये देखें, ये ऐसे बन गया। अब उसके बाद आप अपने टेक्स्ट को इसमें लाके एडजस्ट कर लें। ये देखिए आपका पूरा पूरा टेक्स्ट इसमें एडजस्ट हो गया। अब अगर ये सही आपको लग रहा है तो जो टेक्स्ट आपने ऊपर अभी लिखा था इसको आप उठा के नीचे लाके आप एडजस्ट करके रख लें। ये ऐसे। इसको और ज़्यादा घुमाना चाहते हैं तो आप और छोटा कर दें और इस टेक्स्ट की साइज बड़ा करके आप इसको ऐसे इधर एडजस्ट कर लें तो ये इस तरीके से दिखने लगेगा। तो ये आपको अगर सही लग रहा है तो ठीक है। अब फिर उसके बाद आपको क्या करना होता है यहाँ पे, उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे की तरफ आप बढ़िए तो अब आपको एडजस्ट करना है अपने बाकी और डिटेल्स आपको यहाँ पे फिल करने हैं। तो जैसे यहाँ पे अब इसके नीचे यहाँ पे कोई बॉक्स बना के फिर कुछ आपको लिखना है तो अब आप क्या करिए, फिर आप इंसर्ट पे चलिए और यहाँ पे फिर से आप word आर्ट करिए। अब कोई दूसरा word आर्ट ले लीजिए, या अगर सेम कलर का word आर्ट आप लेना चाहते हैं तो आप सेम कलर का भी ले सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो आप यहाँ पे जैसे सेम कलर का अगर आप word आर्ट लेना चाहते हैं तो आप इसको डिलीट करें और ये जो आपका word आर्ट है आप इसी को कॉपी कर लें और फिर पेस्ट कर लें। अब जैसे ही ये कॉपी पेस्ट हुआ इधर आ गया, तो अब इसको क्या करिए, आप जस्ट अपोजिट घुमा दीजिए इसके पोजीशन को, आप जैसा चाहें, या इसको आप रोटेट करना चाहते हैं आप रोटेट कर लीजिए। तो आप इसको रोटेट कर लीजिए अपने हिसाब से, आप जैसा रोटेट करना चाहें। तो इसको रोटेट कर लिया। अब यहाँ पे आप जो भी टेक्स्ट लिखना चाहते हैं, मान लीजिए आप एड्रेस लिखना चाहते हैं तो आप एड्रेस लिख सकते हैं। तो एड्रेस हम इस पे लिख देते हैं।
जैसे हमको यहाँ पे जो एड्रेस टाइप करना है वो करना है। अब ये हमारा जो टेक्स्ट है इसको जस्ट अपोजिट करना था, लेकिन ये इस तरीके से दिख रहा है, तो क्या करें? तब ऐसे में आप word आर्ट पे जाएँ और इसको आप इस तरह से उल्टा कर दें और फिर आप इसकी साइज को अपने हिसाब से आप एडजस्ट करके फिर आप यहाँ पे फिट कर दें इसको। आपको जब ये परफेक्ट लगे उतने पे आप इसको रोक लें, इसको आप पूरा का पूरा सेट कर लें। अगर ये आपको लगता है कि हाँ अब ये सही है तो ठीक है। इसकी साइज, जैसे इसकी साइज का मैटर है, ये साइज है तो इस साइज को भी आप चाहें तो अच्छे से और अच्छा डिजाइन कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है, आप जैसा चाहेंगे वैसा ये बन जाएगा। तो ये हमने बना लिया। अब उसके बाद अगला काम हमको क्या करना है, यहाँ पे हमको एक चाहिए वो जो मान लीजिए कि कंप्यूटर रखना है या आपको जो है लैब का कोई मशीन रखना है, तो वो आप यहाँ पे रख लें। तो मैं अभी उसको आपको दिखाता हूँ। मान लीजिए हमारे पास नहीं है तो उसको हम कैसे डाउनलोड करें वो भी हम आपको दिखा देते हैं। उसके बाद जैसे अब हमको यहाँ पे एड्रेस फिलअप करना है, यहाँ पे हमको पूरा एड्रेस लिखना है कहाँ कहाँ पे है, तो यहाँ पे चलिए टेक्स्ट बॉक्स पे जाइए। टेक्स्ट बॉक्स में जाने के बाद फिर आप यहाँ पे ड्रा टेक्स्ट बॉक्स ले लीजिए। ड्रा टेक्स्ट बॉक्स लेके अब आप यहाँ पे एक टेक्स्ट बॉक्स ड्रा कर दीजिए। अब यहाँ पे आप एड्रेस लिख दीजिए। अब आप यहाँ पे एड्रेस पूरा का पूरा फिल कर दीजिए। फिर उसके बाद अब आप यहाँ पे लिख दीजिए पूरा एड्रेस कंप्लीट। जब आपका हो गया तो एड्रेस कंप्लीट होने के बाद अब आप एड्रेस और नीचे आप सेशन भी अगर लिखना चाहें तो आप सेशन भी लिख लीजिए। तो क्योंकि आपको दूसरा टेक्स्ट बॉक्स ना बनाना पड़े तो आप इसी में जो है आसानी से सेशन लिख सकते हैं। फिर उसके बाद मान लीजिए आपको डैश डैश डॉट लगाना है, डॉट देना है तो आप डॉट दे सकते हैं। फिर उसके बाद जो भी आपको लिखना है वो आप कर लीजिए। फिर उसके बाद इसकी आप साइज़ को अपने हिसाब से आप बड़ा छोटा कर लें। साइज़ को बड़ा छोटा करने के लिए मैंने कई सारे वीडियोस बनाए हैं, उनमें भी देख सकते हैं, या होम टैब में जाके आप यहाँ से भी साइज़ को एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये आपको जब लगे कि हाँ ये साइज़ परफेक्ट हो गई है तो आप इसको छोड़ दें। अब उसके बाद नीचे चले आएँ और इसको भी, इसकी साइज़ को भी आप एडजस्ट कर लें।
थोड़ा सा साइज। अब फिर इसको सेंटर में कर लें, सेंटर में करेंगे और इसको बोल्ड कर दें। अब बोल्ड करने के बाद अगर आप इसके कलर को चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप टेक्स्ट में जाके कोई भी कलर ले सकते हैं, तो जो कलर आप चाहते हैं वो कलर ले लीजिए। अब ये जो बॉर्डर इसमें दिख रहा है, इस बॉक्स को हटाना है तो आउटलाइन पे जाके नो आउटलाइन कर दें, ये बॉक्स हट गया। अब उसके बाद आपको अगला काम क्या करना है, ये इतना बन के कंप्लीट हो गया। अब अगला हमें यहाँ पे तैयार करना है अपना रूल नंबर और जो भी डिटेल्स है, तो उसके लिए जूम को थोड़ा छोटा करें ताकि आपको पूरा पेज दिख पाए। तो अब हमें यहाँ इतना एरिया हमारे सामने बचा हुआ है। फिर से आप इंसर्ट में चलें, इंसर्ट टैब में जाके यहाँ पे आप टेक्स्ट बॉक्स ड्रा कर लें। टेक्स्ट बॉक्स ड्रा करने के बाद अब आप देखें यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स ड्रा कर लिया। टेक्स्ट बॉक्स ड्रा करके अब आप आसानी से यहाँ पे लिख सकते हैं। तो आइए लिख के दिखाता हूँ मैं आपको। जैसे आपको लिखना है रूल नंबर, रूल नंबर, फिर अब आपको यहाँ पे आगे पूरा रूल नंबर फिल करने के लिए डॉट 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 की लाइन बनानी है, वो आप बना लीजिए। फिर अभी फॉन्ट साइज बड़ा करेंगे तो आपको दिखने लगेगा ये। फिर कोर्स, कोर्स, फिर उसके बाद आपको डॉट डॉट लाइन बनानी है तो आप डॉट डॉट लाइन बना सकते हैं। तो आप इस तरह से डॉटेड लाइन बना लें, तो ये डॉटेड लाइन बन गई। फिर उसके बाद कोर्स के बाद फिर नेम हो गया, फिर नेम के लिए भी डॉटेड लाइन बना लें, नेम के लिए भी हमने डॉटेड लाइन बना दी यहाँ पे। फिर उसके बाद सब्जेक्ट हो गया, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट पे फिर हमने डॉटेड लाइन बना दी। अब सब्जेक्ट पे जब हमने ये डॉटेड लाइन तैयार कर ली, अब हम इसकी साइज को बड़ा कर लें, इसको सेलेक्ट कर लें, होम टैब में चले आएँ और यहाँ से आप इसकी साइज को बड़ा कर दें। आप जितना बड़ा करना चाहें, जितने पे आपको लगे कि हाँ ये परफेक्ट है, आप उस साइज पे इसको रोक लें। तो मान लीजिए कि ये साइज हमने कर दी। अब ये जो डॉटेड लाइन ज़्यादा हो गई है, डॉटेड लाइन को कम कर दें तो ये एडजस्ट हो जाएगा। तो अब हम डॉटेड लाइन को कम करके इसको एडजस्ट कर लेते हैं। तो अब हम डॉटेड लाइन को यहाँ पे एडजस्ट कर लेते हैं, जिससे ये आपको परफेक्ट दिखने लगेगा। फिर सब्जेक्ट पे मान लीजिए हमको दो डॉटेड लाइन चाहिए, तो हम सब्जेक्ट पे ये भी डॉटेड लाइन बना देते हैं। अब फिर उसके बाद इसमें जो टेक्स्ट है इसमें दूरियों को बढ़ा देते हैं। तो यहाँ पे चलते हैं और इनकी दूरियों पे हम थोड़ा सा गैप, जो भी गैप आप देना चाहें वो आप आसानी से दे सकते हैं। फिर इधर थोड़ा सा और नीचे कर लें इसको, ताकि ऊपर रूल नंबर लिखने की जगह ये अगर ज़्यादा हो गया है तो यहाँ का स्पेस थोड़ा कम कर लें। यहाँ पे जो आपने स्पेस लगाया है वो कम कर दें, जिससे ये उस पर एडजस्ट हो जाए। अब इसके स्पेस को आप बढ़ा लें।
अब फिर ये आपका इस तरीके से दिखने लगा। अब आपको क्या करना है, मान लीजिए कि इसको आप बॉक्स बनाना चाहते हैं तो फॉर्मेट में चले आइए, शेप आउटलाइन पे चले आइए और यहाँ से लाइन को अपने हिसाब से मोटा पतला जो भी आप लेना चाहते हैं ले लीजिए। फिर एडिट शेप में चेंज शेप कर लीजिए और यहाँ से आप इसको अपने हिसाब से आप मैनेज कर सकते हैं। अब अगर ये एडजस्ट नहीं हो रहा है तो आप फिर से वही सेम प्रोसेस है, डॉटेड लाइन को हटाना है। तो ये परफेक्ट आपको अगर लगे तो ये आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, आपका एकदम परफेक्ट हो गया। अब हम जो है यहाँ पे अगला काम क्या करना है हमको, अगले काम के लिए अब हमको यहाँ पे अगला काम में यहाँ पे इसको जो है थोड़ा सा नीचे कर लें और ये जो आपका टेक्स्ट है इस पे जो ज़्यादा स्पेस है इस स्पेस को थोड़ा सा कम करके इसको एडजस्ट करें ताकि ये और अच्छा दिखे। टू वन पॉइंट फाइव कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने जो इंटर लगा रखा है इंटर को कम कर दें और अगर 1.5 से इसको 2 करते हैं तो ये सही लग रहा है। तो अब आप इसको ऐसे इस तरीके से तैयार कर सकते हैं। अब फिर उस अगला काम में यहाँ पे मान लीजिए कि अब आपको जो है आपने ये पूरा का पूरा तैयार कर लिया। तैयार करने के बाद अब आप इस पे आउटलाइन पे जो कलर देना चाहते हैं, आउटलाइन मान लीजिए यहाँ से आप जैसे हमने उस पे इसके बॉर्डर पे आउटलाइन दिया है तो इस आउटलाइन को भी हम लोग ऐसे कर देते हैं और इसके कलर को भी चेंज करना है तो यहाँ से आप जो कलर चाहते हैं वो कलर ले लीजिए। अब आप देखें तो ये पूरा का पूरा बन के तैयार हो चुका है और ये आपके सामने इस तरह से। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि उनको भी ये नॉलेज मिल पाए। दोस्तों thank you so much video को अंत तक देखने के लिए।